इस वीडियो में हम देखेंगे equality operator, जो के double equal symbol के जरीए define होता है, equality operator का काम क्या है, कि अगर मैं है एक variable create करता हूँ, t नाम से, ठीक है, और इसमें मैं 10 की value रखता हूँ, फिर एक variable मैंने create क्या e नाम से, और उसके अंदर भी 10 की value रखा, अब क्या करेंगे, हम एक if की condition लिखेंगे, t equal to e, अगर t equal के बार equal है e के, यानि की t की value और e की value सेम है, तो हम क्या कर रहें, एक message को print करा रहा है, ठीक है, क्या message print करा रहे हैं हम यह पे, both are equal, अगर नहीं है ऐसा, trails की condition लिख लेंगे हम, और यहाँ पे क्या करेंगे, एक console में message प्रिंट करा देंगे, कि नहीं भाई, डोनों अलग है, not equal, ठीक, तो यहाँ पे मैं आके इसे save करता हूँ, फाइल में जाके, save, और ब्राउजर पे जाने के बाद, refresh करता हूँ, तो दीखिए, both are equal, equal क्यों है, क्योंकि, T में भी 10 है, और E में भी 10 है, अब मैं क्या करता हूँ, इसमें 100 कर देता हूँ, E में, और वापस यह से save करते हूँ, और ब्राउजर को refresh करते हैं, तो दीखिए, not equal, तो is equal इसकी लिए आपको क्या यूजर करना है, यह double equal का sign यूजर करना है, अगर आप single यूजर करते हैं, तो वो assignment operator है, और double equal अगर आप यूजर करते हैं, तो उसे कहते हैं equivalent operator,